स्टार्ट करते हैं अभी यहाँ पे। स्क्रीन यहाँ पे भी शायद शेयर हो चुकी होगी। दोनों जगह मैंने कनेक्ट किया है, यूट्यूब से भी किया है और ऐप से भी किया है। जिन लोगों के पास अभी एप्लीकेशन का सब्सक्रिप्शन नहीं है, जिनका चालू नहीं हुआ है, उनके लिए। बाकी तो आज ज्वाइन कर लो, दो दिन डेमो होगा यूट्यूब पे, उसके बाद से सिर्फ एप्लीकेशन पे ही होने वाला है एक्सेस। और डेली के लेक्चर्स हमारे रिकॉर्ड होने वाले हैं, तो जो भी रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे वो सीधे एप्लीकेशन के ऊपर आ जाएंगे, उसका भी कोई इशू नहीं है। तो <clears throat> हम स्टार्ट करते हैं। हमें सी लैंग्वेज शुरू करनी है। सी लैंग्वेज जब आप सीखोगे तो कुछ बातों का आपको ध्यान में रखना है। आपको बेसिक मैथ्स आना चाहिए थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं भी आता है तो कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बेसिक मैथ्स भी थोड़ा थोड़ा आएगा तो भी चलेगा। दूसरी बात, जब आपको प्रोग्राम लिखना होगा सी लैंग्वेज में, सी लैंग्वेज में जब भी प्रोग्राम लिखना होगा तो आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा, कोड ब्लॉक्स नाम का। आप दूसरे सॉफ्टवेयर भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैं दूसरे भी बता दूंगा। वी एस कोड को यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा इस सॉफ्टवेयर की मदद से भी कोडिंग की जा सकती है। एक बात, कोड ब्लॉक्स की मदद से डेव सी प्लस प्लस नाम का सॉफ्टवेयर है और टर्बो सी प्लस प्लस नाम का सॉफ्टवेयर है। ऐसे अलग अलग सॉफ्टवेयर्स हैं। जैसे हम भाषाएं बोलते हैं, हिंदी लैंग्वेज बोलें या मराठी बोलें, इंग्लिश बोलें, और भी आपको जो भी भाषा आती होगी, वैसे ही कंप्यूटर की दुनिया में बहुत सारी भाषाएं हैं। जैसे सी लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस लैंग्वेज है, जावा है, पाइथन है, जावा स्क्रिप्ट है, एंड्रॉइड है, कोटलिन है, आर लैंग्वेज है, फोरट्रान, कोबोल, मॉड्यूला, ऐसे लगभग 800 से भी ज़्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं दुनिया में, 800 से भी ज़्यादा। अब अगर सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हमारे कंप्यूटर को पता होती तो बहुत अच्छा होता। सारी हम कुछ भी बोलते कंप्यूटर समझ जाता। मतलब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में हम कुछ भी बोलेंगे तो तुरंत हमारा ये जो कंप्यूटर है बड़े आसानी से उसको समझ जाएगा। ये एक फ़ायदे वाली बात है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारा जो कंप्यूटर है एक भी भाषा नहीं जानता। प्रॉब्लम तो यहाँ है, एक भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं जानता। इसीलिए हम जो भी प्रोग्राम लिखेंगे उस प्रोग्राम को हमारा कंप्यूटर समझ पाए इस भाषा में कन्वर्ट करेंगे। पहले तो आपको अगर कोई भाषा नहीं आती तो आपकी भाषा में कोई कन्वर्ट करके देगा तो कितनी अच्छी बात है। एक मिनट खाली यहाँ पे देख लो इसका पहले मुझे नोटिफिकेशन यहाँ से, स्नेहल तुमको कुछ पूछना है तो पूछ सकती हो यहाँ से, मुझे एप्लीकेशन के ऊपर से शायद तुम्हें स्क्रीन भी दिखाई दे रही होगी। बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पे एप्लीकेशन से ज्वाइन किया है। इसकी सेटिंग मैं बाद में चेक कर लूँगा, इसकी जो भी सेटिंग होगी। तो ठीक है, आप लोग यहाँ पे।
ठीक है। हाँ, कुछ पूछना है क्या तुम्हें? माइक बंद कर लो अपना। ठीक है, एक मिनट, तुम्हारे माइक का आवाज आ रहा है स्नेहल, रुको तुम्हें पहले यहाँ पे ब्लॉक का ही ऑप्शन है, previous message of user deleted and can't be under. अपना माइक बंद ही रखो अभी आप लोग, लास्ट में मौका दूंगा आपको पूछने का। तो मैं ये बोल रहा था कि कन्वर्ट कराना है अपने प्रोग्राम को एक इस लैंग्वेज में, ठीक है। इसके बाद की बात देखो मैं क्या बताता हूँ, और भी चीजें कुछ आपको बताता हूँ। अब जो भी मैं प्रोग्राम लिखने वाला हूँ यहाँ पे, प्रोग्राम मेरा होगा सी लैंग्वेज में, उसको कन्वर्ट कराने के लिए किसी सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ने वाली है, और वो सॉफ्टवेयर क्या करेगा, कन्वर्ट करा के मशीन को समझा देगा, हमारे कंप्यूटर को समझा देगा। हमारा कंप्यूटर सिर्फ बाइनरी नंबर्स को समझ सकता है, ये भी बता देता हूँ, बाइनरी में। तो हमारे प्रोग्राम को बाइनरी में करना है, और प्रोग्राम जो भी होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज में। दूसरी बात, आखिर में ये सब आखिर में होता क्या है, प्रोसेस एक बार जल्दी से बता देता हूँ। देखो, आज हम जो भी चीजें छू सकते हैं, हार्डवेयर, उसे हार्डवेयर बोला जा रहा है। जैसे आपका मोबाइल है, उसके अंदर की रैम है, उसके अंदर का प्रोसेसर है, उसकी बैटरी है, ये सब हार्डवेयर है जिसे आप छू पा रहे हो। लेकिन सॉफ्टवेयर क्या है? आपके डिवाइस को चलाने के लिए जिस सॉफ्टवेयर की जरूरत है वही सॉफ्टवेयर है, वो सॉफ्टवेयर है जिसे आप छू नहीं सकते, वो सॉफ्टवेयर है। और वही सॉफ्टवेयर हमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की मदद से बनाना पड़ता है। मैं आपको बता देता हूं कि आ, बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की मदद से यही काम किया जाता है, या तो वेबसाइट बनाई जाती है या तो एप्लीकेशन बनाया जाता है, दोनों में से एक काम किया जाता है। तो आप चाहो तो आ जाओ तुम लोग, कितने भी एप्लीकेशन बना सकते हो इसकी मदद से। मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू भी देना चाहता हूं कि कैसे काम करेंगी। देखो, जब आप एच टी एम एल सीखते हो, H T M L, C S S, JavaScript, jQuery, अलग-अलग ये जो लैंग्वेजेस हैं, इनका यूज हम डिजाइन बनाने के लिए, एक वेबसाइट जब आप बनाते हो ना तो उसमें डिजाइन जो दिखाई देती है ना वो इनकी मदद से की जाती है। जो आप देख पा रहे हो डिजाइन, उसका कलर हो गया, उसके फॉन्ट हो गए, कौन सी चीज कहाँ दिखनी चाहिए, ये सब इनकी मदद से हो रहा है। दूसरी चीज, जब आप एक वेबसाइट बनाते हो तो वहां पे एक ऑप्शन मान लेते हैं आपने दिखा दिया एंटर your weight, अपना वेट एंटर करो, यूजर ने अपना वेट बता दिया 50 केजी, और यहाँ पे एक बटन है उसका नाम है कन्वर्ट। केजी से पाउंड में अगर आपको कन्वर्ट करना है वेट को तो आप इस बटन पे क्लिक करते हो। जैसे क्लिक करते हो आपको यहाँ पे नई वैल्यू दिखाई देती, जो भी आएगी वो।
ये कैसे हुआ? इस बटन पे दबाने के बाद हुआ। मतलब आपने बैक साइड में कोई कोड लिखा था और वो लॉजिक लिख लगाया था, फॉर्मूला लगाया था कि कैसे केजी को पाउंड में कन्वर्ट कराया जाए, वो आपने कराया और ये कन्वर्ट हुआ और उसका रिजल्ट यहाँ पे आया। तो वो जो बैक साइड में आपने जो कोडिंग की थी वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की मदद से की जाती है, लॉजिक जो आपने लगाया था। फिर उसके लिए आप C, C plus plus, Java, Python कोई भी लैंग्वेज यूज करो। तो ये सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस ना लॉजिक बनाने के लिए किया जाता है यूज, और ये बैक साइड में होती है। जैसे व्हाट्सएप पे आपने मैसेज टाइप किया, सेंड बटन पे दबा दिया तुरंत, तो सेंड हो गया होगा। तो आपने जो टाइप किया, जो दबाया, वो सब आपको दिख रहा था, वो सब फ्रंट एंड था। लेकिन आपने जब सेंड बटन पे दबाया तो क्या हुआ और सामने वाले को मैसेज कैसे गया, वो है बैक एंड, जो आप देख नहीं पा रहे हो। बैक उसका मतलब ही है back side, back end. Front end जो आप देख पा रहे हो, तो फ्रंट एंड टेक्नोलॉजीज जो है वो H T M L, C S S, JavaScript, Angular J S, React, ये सब फ्रंट एंड टेक्नोलॉजीज हैं जिसमें आप डिजाइन वाला काम कर सकते हो। और बैक एंड टेक्नोलॉजीज में फिर आप सी प्लस प्लस बोलो, जावा बोलो, पाइथन बोलो, डॉट नेट बोलो, नोड जेएस बोलो, ये सब बैक एंड है। अगर आप H T M L, C S S भी सीख लेते हो और बैक एंड के लिए जावा भी सीख लेते हो तो भी आप फुल स्टैक डेवलपर बन चुके हो, क्योंकि आपको फ्रंट एंड भी आता है और आपको बैक एंड भी आता है। जिसको दोनों आता है उसको फुल स्टैक डेवलपर बोला जाता है। और एक बात बता देता हूँ, फुल स्टैक डेवलपर बनने का एक नुकसान बताता हूँ, फायदा बताते हैं सब, मैं नुकसान बताता हूँ। जैसे किसी कंपनी में फ्रंट एंड डेवलपर काम कर रहा है, जब उसका काम पूरा हो जाता है ना, अगर वो बैक एंड डेवलपर भी है तो उससे ज्यादा काम उसे बैक एंड का भी दे दिया जाता है। दूसरी चीज, सैलरी सेम होती है, फ्रंट एंड डेवलपर की जो सैलरी होगी वो फुल स्टैक की भी होगी, बैक एंड डेवलपर की जो सैलरी होगी वही फुल स्टैक डेवलपर की भी होगी। बस दोनों सीखने का फायदा ये होता है कि आपको अप्लाई करने के लिए चांसेस ज्यादा मिल जाते हैं। 50% बैक एंड वाली कंपनीज में भी अप्लाई कर सकते हो, 50% फ्रंट एंड वाली में भी अप्लाई कर सकते हो। कहीं भी आए आपके पास ज्यादा चांस हो जाता है, फायदा ये होता है। और दूसरी चीज, बहुत सारे लोग ऐसे ही करते हैं, कंपनी में जब जाते हैं देख लेते हैं फ्रंट एंड का काम है, भले उन्हें बैक एंड भी आती है, वहां बोल देते हैं हमें बैक एंड नहीं आती, जॉब लग जाने के बाद हमें फ्रंट एंड आपने पूछा था, बताया, हम सिलेक्ट हो गए, लेकिन बैक एंड हमें नहीं आती। जब उनका फ्रंट एंड का काम हो जाता है तो उन्हें बैक एंड का काम नहीं दिया जाता, उन्हें आती ही नहीं। लेकिन अगर कोई ये बोलता है मुझे दोनों आता है, तो एक काम खत्म तो दूसरा चालू, दूसरा खत्म तो पहला चालू, ये चलता रहता है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ऐसा करते हैं, नहीं बताते।
तो ये तो आपके ऊपर है, आप जब आगे निकल जाओ तो आप अपने हिसाब से काम कर सकते हो। और दूसरी चीज़ बहुत सारे लोगों के दिमाग में है कि मुझे टेंथ में फोर्टी परसेंट मार्क्स मिले थे या ट्वेल्थ में फोर्टी फाइव फिफ्टी परसेंट थे तो क्या जॉब लगेगी? जॉब सबको लगेगी, उसका उससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आजकल कंपटीशन बहुत ज़्यादा होने की वजह से ऐसा किया जा रहा है, कुछ बड़ी-बड़ी जो एमएनसी कंपनीज हैं उनके द्वारा, कि उन्हें लगता है कि यार इतने सारे बच्चों का इंटरव्यू लेना हमारे लिए आसान नहीं है, तो थोड़ा कम कर देते हैं। कम करने के लिए वो क्राइटेरिया ला देते हैं कि आपको टेंथ में भी सिक्सटी से ज़्यादा होना चाहिए, ट्वेल्थ में भी सिक्सटी से ज़्यादा, first year, second year, third year या आप लास्ट ईयर जो भी इंजीनियरिंग अगर कर रहे हो तो उसमें भी सब में सिक्सटी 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 परसेंट होना चाहिए। ऐसी कुछ बड़ी-बड़ी कंपनीज ऐसा कर देती हैं जिससे बहुत सारा तो कंपटीशन खत्म हो जाता है आपका भी, और बहुत सारे लोग कट जाते हैं। जो कुछ लोग बचते हैं कम समय में, उन्हें भी ये होता है कि चलो अच्छे मार्क्स हैं तो शायद अच्छा ही होगा, फिर उनका इंटरव्यूज लेते हैं वो। ऐसा करते हैं लोग ज़्यादा होने की वजह से। दूसरी बात, अगर बड़ी में कंपनी में आपको नहीं मौका मिल रहा है तो छोटी कंपनी में ले लो, कहीं भी कर लो काम। काम कर लेने के बाद आपको एक बार छह महीने या एक साल का एक्सपीरियंस आया, आपको बहुत कम सैलरी दे रहे हैं, दो चार पाँच हजार तो भी करो। तो एक बार आप शुरू कर गए काम करना और एक बार आपको अगर एक्सपीरियंस आ जाता है तो उसके बाद तो कोई इशू नहीं है। ये जो है, मैं दो ही दिन मेरे यूट्यूब पे लेक्चर होंगे, डेमो है इसके लिए मैं बोल रहा हूँ। उसके बाद से हमारे सारे लेक्चर्स एप्लीकेशन पे ही होंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स एप्लीकेशन से नहीं जुड़ पाए हैं अभी तक, इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है लेक्चर, नहीं तो दूसरा कोई रीज़न नहीं यहाँ पे मुझे शुरू करने का। और दूसरी बात ये मैं आपको बता रहा था कि आप छोटी कंपनी में ले लो, आराम से काम करो, उसके बाद जैसे एक साल का एक्सपीरियंस आ जाए कर दो एमएनसी में अप्लाई, जहां आपका दोस्त पहले से जाके बैठा है, कोई इशू नहीं है, फायदा ही है। वहां पे तब नहीं देखेंगे आपका बैकग्राउंड क्या था, क्योंकि आपको एक्सपीरियंस है। एक्सपीरियंस होने पे ये सारी चीजें नहीं दिखती, तो ये एक फायदा होता है। तो आप इस चीज का ध्यान रखो, तो इसलिए कोई टेंशन नहीं लेना है। बहुत सारे लोग बहुत ज्यादा टेंशन लेते हैं, हम सीख पाएंगे कि नहीं, हमसे हो पाएगा कि नहीं। अभी जब शुरू होगा तो आपको पता चलेगा कि क्या होता है, कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा आपका और आपको लगेगा अरे यार ये तो बहुत आसान है। मैं तो वही बोल रहा हूँ, सेवन्थ का भी बच्चा मेरे सामने बैठा है तो मुझे कोई इशू नहीं उसे पढ़ाने में, एकदम आराम से मैं कोडिंग सिखा सकता हूँ। हाँ, आप लोगों की आदत पड़ जाती है, अरे यार हमें तो होगा ही नहीं। ऐसे भी बच्चे हैं फोन करके बोलते हैं हमें कोडिंग का क्लास नहीं करना, हमें नेटवर्किंग या कुछ और टेस्टिंग कुछ है तो वो बताओ, हमसे होगा ही नहीं, पहले ही सोच लेते हैं, क्योंकि उनके साथ ऐसा हो चुका होता है, इसलिए उनकी आदत पड़ जाती है। इसीलिए जब वो आगे जाते हैं तो उनके दिमाग में यही होता है, नहीं हमसे होने ही नहीं वाला। आप नए की तरह शुरू करो, एकदम सब भूल जाओ आपने कुछ पढ़ा है पीछे। मैं पढ़ाऊंगा भी उसी तरीके से, आपके दिमाग में बहुत सारे सवाल भी आएंगे जब भी पढ़ाऊंगा, लेकिन धीरे धीरे आपके डाउट्स क्लियर होते चले जाएंगे, इसीलिए आप उसका भी कोई टेंशन मत लो।
तो आगे चलते हैं, उसके बाद देखो मैं और भी बातें बताता हूँ। आप जैसे बहुत सारे क्लासेस करते हैं बच्चे, बहुत सारे बच्चों को जानता हूँ जो बाहर जाते हैं, करते हैं, सोचते हैं ऐसा होगा वैसा होगा, प्लेसमेंट के चक्कर में पड़ते हो। मैं बता रहा हूँ कुछ ज़रूरत नहीं, आपके अंदर स्किल होना चाहिए प्लेसमेंट लेने के लिए। कितना भी बड़ा क्लास हो वो प्लेसमेंट बोलता है मैं देता हूँ हंड्रेड परसेंट। मुझे बताओ जब आपका इंटरव्यू नहीं निकल रहा है तो वो क्या कर लेगा? वो खुद इंटरव्यू देगा क्या आपका? जब वो आपका खुद इंटरव्यू देगा तो बात अलग है। हाँ बोलो। कब? हाँ बैठो। जब आपको भी पता है कि वो इंटरव्यू, आपका जो इंटरव्यू होने वाला है वो तो देगा नहीं। आप पहले ही क्लास में जाते हो तो ये पूछते हो प्लेसमेंट होगा क्या? मुझे यही बोलना है, प्लेसमेंट का सोच ही क्यों रहे हो, पहले आप सीखने का तो सोच लो। कॉलेज में जब एडमिशन लेते हो तो क्या आप प्लेसमेंट का सोचते हो क्या? हाँ मुझे सीखना है, लेकिन सीख नहीं पाते। सबसे बड़ा रीजन होता है कि आपको आता नहीं है कुछ, इसलिए प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए पूरा फोकस अपने सीखने पे करो। आपके अंदर अच्छी स्किल है, बहुत अच्छी कोडिंग कर लेते हो ना, तो आपको ये डर रहेगा ही नहीं कि मुझे जॉब मिलेगी कि नहीं। आप खुद सोच के देखो, आपको बहुत अच्छी स्किल है, आप अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बना लेते हो, क्यों नहीं मिलेगी जॉब? मुझे ये बताओ। कितना आसान है ऑफ कैंपस अप्लाई करना। मैं बताऊंगा ना कैसे रिज्यूम बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, क्या करना है, सारी चीजें तो बताने वाला हूँ। तो इसलिए उसका भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। कोई बोल देगा मेरी इतनी फीस है मैं प्लेसमेंट देता हूँ, कुछ मतलब नहीं, कोई नहीं देता अभी आज के समय में प्लेसमेंट। अभी मार्केट भी स्लो है, बच्चों का प्लेसमेंट अपने आप ही होता है और वो बोल देते हैं हमने किया, ऐसे ही करते हैं, हमने पढ़ाया था खाली। तो वही मेन चीज़ है, ये चीज़ आप लोगों को समझना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद देखो और आगे चलते हैं। हाँ आ जाओ, है, बैठो उधर, हाँ वहाँ। अब उसके बाद देखो, आ, मैं यहाँ पे आपको और भी कुछ बातें बताता हूँ। जैसे सी लैंग्वेज के बारे में जब मैं बात कर रहा हूँ, सी लैंग्वेज इसको ना बहुत पहले बना दिया गया था। कब जानते हो? 1972 में। सोचो कितनी पुरानी लैंग्वेज है और आज भी इतनी ज्यादा पॉपुलर है ये लैंग्वेज, इतनी ज्यादा यूज की जाती है। आप जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम देखते हो ना, विंडोज, मैक, बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स, ये सी लैंग्वेज में बनाए जाते हैं। अभी भी विंडोज 11 जो है वो भी सी लैंग्वेज में बना है। बहुत सारा यूज दूसरी लैंग्वेजेस का भी किया जाता है, लेकिन सी लैंग्वेज भी यूज की जाती है बहुत ज्यादा। एक तो ये बेनिफिट है इसका। हाँ आ जाओ, है जगह पीछे देख लो वहां पे कहीं, वो बेंचेस बहुत ज्यादा पीछे आप वो हो गई है ना।
है पीछे जगह है, यहाँ बैठ जाओ, आगे इधर आ जाओ। तो 1972 में ये लैंग्वेज बनाई गई थी। पहली बात तो इस लैंग्वेज को बनाने का ये मकसद नहीं था कि एप्लीकेशन बाद में इससे बनाए जाएँगे, ऐसा कभी सोचा नहीं गया था। जिन्होंने बनाई थी उनका नाम है डेनिस रिची। कभी इन्होंने ये चीज कभी नहीं सोची थी कि अ, हम इससे एप्लीकेशन भी बनाएँगे, आगे डेवलपमेंट करेंगे, नहीं, इन्हें ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना था उस समय, यूनिक्स लिनक्स जो भी था। और उसके लिए इससे पहले एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी, जानते हो कौन सी? बीसीपीएल नाम की, बेसिक कंबाइंड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। इससे भी पुरानी है, इससे भी पुरानी तो बी लैंग्वेज है, इससे भी पुरानी, ये सब पुरानी थी, उसके बाद सी लैंग्वेज बनाई गई थी। उसके पहले तो फोरट्रान थी जो सबसे पुरानी थी, और नाइनटीन फिफ्टीज, फिफ्टी उस, उस समय की आई हुई लैंग्वेजेस हैं। सोचो आज मॉडर्न लैंग्वेजेस हम देखते हैं, आर लैंग्वेज, बहुत सारी गो लैंग्वेज है, कोटलिन है, उसके बाद फ्लटर, ऐसी latest technologies and latest languages को हम देखते हैं। लेकिन ये सब सोचो कितनी ज़्यादा पुरानी लैंग्वेजेस हैं। है पीछे जगह, आ जाओ, देख लो। वो पीछे वाली बेंच ये हो गई है, तुम लोग थोड़ा थोड़ा ठीक है, उसको आज मैं एडजस्ट कराता हूँ, देखो हो जाए तो कर लो एडजस्ट कहीं। वो पीछे वाली बेंच दब गई है ना, इधर आ जाओ अगर जगह नहीं है तो आगे यहाँ पे, यहाँ आ जाओ। तो डेनिस रिची ने बनाया था 1972 में सी लैंग्वेज को, और ये जहाँ काम करते थे वो लेबोरेटरी का नाम था बेल लैब। वैसे तो मैंने बोला सी लैंग्वेज में ऑपरेटिंग सिस्टम बना हुआ है, उसके बाद सी लैंग्वेज में मैं आपको बताऊँ जितने भी ड्राइवर्स होते हैं वो सी लैंग्वेज में बने हुए हैं। आप बोलोगे ड्राइवर मतलब क्या? आपको ऐसे हार्डवेयर पता है जो सॉफ्टवेयर पे चलते हैं। अभी मैं जिस पे लिख रहा हूं, ये जो आप देख रहे हो ना, ये मेरा जो पेन है डिजिटाइजर, डिजिटल पेन मैं बोल रहा हूं कि मैं यहां लिखता हूं वहां दिखता है, मैं यहां कुछ करता हूं वहां दिखता है, मैं दबा के लिखूंगा तो दबा के दिखेगा, हल्का लिखूंगा तो हल्का दिखेगा। मतलब सोचो इस तरीके से काम कर रहा है। बहुत लेट हो गए हो क्लास में, जगह भी नहीं बची हमारे, लेकिन <laughs> है वो पीछे का नहीं हो पाएगा ना एडजस्ट, दो मिनट खाली। हाँ थोड़ा आगे आगे करोगे तो इसको बेंच को थोड़ा इधर और ले लो ऐसे, हाँ बस इसको इधर ले लो, आ जाओ पीछे, हाँ वहां लास्ट में बैठो। और एक तो लेट मत आओ, सवा आठ के बाद अभी ऐसा होगा कि आप लोग लेट होते हो तो फिर पढ़ाने को भी प्रॉब्लम होती है मुझे।
बेल लैब जो है वहां पे सी लैंग्वेज को बनाया गया था। और ये लैब जानते हो कहाँ पे है? एक कंपनी है एटी एंड टी नाम की, वहां पे। हाँ, मैं ड्राइवर के बारे में बता रहा था। अच्छा, मैं जिस पे लिख रहा हूं ना इस समय, ये जो आपको दिखाई दे रहा है डिजिटल पेन, इसको जब मैंने पहली बार खरीदा था, जब अपने लैपटॉप से कनेक्ट किया था, तब मैं जब लिखता था तो नहीं दिखता था। बाद में मुझे पता चला, अरे यार इसके लिए एक सॉफ्टवेयर पहले इंस्टॉल करना पड़ेगा। है, इधर आगे आ जाओ, यहाँ पे, यहाँ पे बैठ सकते हो, इधर, यहाँ तुम दोनों, एक यहाँ आ जाओ, एक यहाँ पे बैठो, इधर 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 आ जाओ। हाँ, मैं ये बोल रहा हूँ कि ड्राइवर अभी जिस पे मैं लिख रहा हूँ ये सारे ड्राइवर्स हैं। अब इसके बाद मैं ये बता रहा था कि जब मैं कुछ लिख रहा हूँ, जब मैंने एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया, अपने कंप्यूटर में लगाया, और जब मैं फिर से डिवाइस कनेक्ट कर रहा हूँ तो तुरंत डिटेक्ट कर ले रहा है। यहाँ पे एक ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है कि आपका ये पेन टैबलेट यहाँ पे आ चुका है, और मुझे फिर अब लिखने में, फिर मैंने एक नया प्रिंटर खरीदा, जब प्रिंटर को वापस से कनेक्ट किया और प्रिंट दे रहा हूँ तो कुछ हो ही नहीं रहा, प्रिंटर काम ही नहीं कर रहा, क्योंकि प्रिंटर का भी एक सॉफ्टवेयर होता है जो अपने कंप्यूटर में पहले डालना पड़ता है। जब मैं उसे अपने कंप्यूटर में पहले डालूंगा तब जाके मेरा कंप्यूटर समझ पाएगा कि यहाँ पे बैठो, यहाँ पे तुम लोग लेट मत आओ, सवा आठ के बाद मत आना कोई अभी, साढ़े आठ पौने नौ बजे आप आते हो तो डिस्टर्ब हो जाता है बहुत। मैं ये बोल रहा हूँ आपसे कि जो प्रिंटर है, प्रिंटर के साथ भी सीडी मिलती है। अगर आपके लैपटॉप में सीडी लगाने की जगह नहीं तो आप इंटरनेट से सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हो, तो वो जो सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर रहे हो ना, वो सॉफ्टवेयर ही ड्राइवर है। ड्राइवर मतलब जो चलाता है, जैसे गाड़ी का ड्राइवर होता है वैसे ही हार्डवेयर को चलाने वाला ड्राइवर है, तो वो ड्राइवर होना चाहिए। मतलब जब विंडोज बनाई जा रही थी, अब जो भी बना रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट वाले विंडोज को बना रहे हैं, उस समय अगर वो चाहते तो आप जो प्रिंटर खरीद रहे हो जिस भी कंपनी का, उसका ड्राइवर पहले से डाल के दे देते थे, और जब आप डायरेक्ट कनेक्ट करते तो भी हो जाता। तो वो जब बना रहे थे उन्होंने नहीं डाला। आप मोबाइल वगैरह खरीदते हो आजकल के तो देखते हो उसमें कुछ एप्लीकेशन प्री इंस्टॉल्ड होते हैं पहले से, तो वो पहले से इंस्टॉल्ड होते हैं, उनका कुछ उनके बीच में डील हो जाती है कि आप जितने भी मोबाइल बेचोगे सब में मेरा एप्लीकेशन डाल दो, आपके जो चार्जेस होंगे मैं दे दूंगा। तो आप देखोगे तो हर मोबाइल में वो एप्लीकेशन प्री इंस्टॉल्ड मिलता है जब आप उसको इंस्टॉल करते हो तो। तो उस तरीके से बनाते हैं वो ऑपरेटिंग सिस्टम को, वो भी लैंग्वेज में ही बनाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ये भी समझना है कि ड्राइवर मतलब क्या, और जितने भी ज़्यादातर ड्राइवर्स हैं वो सी लैंग्वेज में बने हैं। दूसरी बात मैं बता रहा था कि डेनिस रिची तो अब हमारे बीच में नहीं है, 2011 तक ही थे हमारे साथ, और उन्होंने नाइनटीन सेवेंटी टू में लैंग्वेज बनाई भी थी। उसके बाद एक और थे पर्सन बी जार्न स्ट्रोस्ट्रप, ये उनसे थोड़े छोटे थे, ये पीएचडी कर रहे थे, इनके ही पास आए, इनके साथ इन्होंने काम भी किया, इन्होंने इनकी लैंग्वेज को देखा भी, इन्हें लगा कुछ इम्प्रूवमेंट कर देना चाहिए, इन्होंने किया भी। बाद में इन्होंने उसका नाम सी प्लस प्लस रख दिया। ये बाद में आई, सी को थोड़ा सा चेंज करके इसको लाया गया। तो ऐसे लैंग्वेजेस आती गई है। ये भी उसी जगह पे ए टी एंड टी नाम की कंपनी में बेल लैब। अब आप बोलोगे ए टी एंड टी ये कंपनी है कहाँ? ये यूएस में है, वहां पे है। तो वहां पे ये सब चीजों के बारे में सोचो, खोज जो हो रही थी शुरू से यूएस में कितनी ज्यादा खोज हो रही थी और कितने लोग थे जो कुछ ना कुछ नया करने को सोच रहे थे, नई नई टेक्नोलॉजी पे काम करने को सोच रहे थे। और समय के साथ आप देखोगे जितने भी बड़ी बड़ी कंपनीज आप दुनिया की देखते हो सब यूएस वालों की होती है। पॉपुलेशन भी सबसे कम भी है वहाँ, कम ही है। आप अगर देखोगे पैंतीस करोड़ पॉपुलेशन है इस समय करंट, कितनी कम है, एक राज्य की इस समय हमारे यहाँ पॉपुलेशन है। तो वहाँ पे पूरे कंट्री की है और फिर भी इतने टॉप के लोग आपको वहाँ मिलेंगे। वहाँ पे जो टीचिंग दी जा रही है ना वो उस तरीके की है, उस लेवल की है। और हर बच्चा एक नया कुछ सोचता है कि मुझे लाइफ में कुछ ऐसा करना है जिससे मैं ये कर पाऊँ। आप देखो फेसबुक देखो, नेटफ्लिक्स देखो, कितना गूगल, आपको क्या नहीं मिलेगा, अमेजोन देखो, सब कुछ वहाँ का है यूएस का। तो ये शुरू से वहाँ पे आ, काम किया जाता है और सब स्टार्टअप्स में ज़्यादा जाते हैं, खुद का शुरू करने की कोशिश करते हैं, खुद का बिजनेस, और जिसकी वजह से जॉब्स भी ज़्यादा होती है वहाँ पे, कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती। और हम ज़्यादातर जॉब्स के बारे में सोचते हैं। ठीक है, आप स्टार्टिंग में जॉब्स के बारे में सोचते हो, आगे अपने बारे में सोचना कि मैं क्या कर सकता हूँ अपने लाइफ में जहाँ से मैं आगे जा पाऊँ। क्योंकि मुझे याद है एक समय था जब मैंने शुरुआत की थी, तो टीवी का ईएमआई मुझे भरना था खाली। मैंने टीवी ले ली थी, कॉलेज के लास्ट ईयर में था, ज़बरदस्ती घर वालों को बोल के, और ईएमआई भरने की ज़रूरत थी। घर वालों ने बोला था तुझे ही भरना पड़ेगा, अभी कॉलेज एक महीने में ख़त्म हो जाएगा, भरना। और मेरे पास थे दस हज़ार रुपये, साढ़े तीन हज़ार रुपये का ईएमआई था उस समय। तो ले तो ली थी, अब ईएमआई के लिए पैसे नहीं थे। मैं एमएससी पूरी हो गई और तुरंत जॉब करना चाहता था, कंप्यूटर साइंस किया था। तो मैंने सोचा अब क्या करूं, जॉब IT में जब तक नहीं मिल रहा है कहीं और लग जाता हूँ। तो मैं मोतीलाल ओसवाल कंपनी है शेयर मार्केट की, मैं वहाँ जॉब पे लगा। दस दिन तक काम किया मैंने। <clears throat> दसवें दिन मुझे कॉलेज से कॉल आया कि आप हमारे यहाँ आ सकते हो, आपको हमारे यहाँ एक जॉब है। तो मैं वापस से गया कॉलेज में, वहाँ पे और मैंने बोला जहाँ पे मैं काम कर रहा था जिस कंपनी में कि मैं आ रहा हूँ थोड़ी देर में। टिफ़िन लेके नहीं जाता था मैं। आया वहाँ पे उन्होंने बोला आपको यहाँ पे क्लर्क का काम करना है। क्लर्क मतलब आपको एडमिशन करने हैं बीकॉम के बच्चों के, काउंटर पे बैठ के। तो मैंने सोचा कि चलो अभी कॉलेज में है कर लेता हूँ, वैसे भी वो भी तो टेक्निकल काम नहीं है, तो अब जो भी मिल रहा है करूँगा। उस पे भी लग गया, काम शुरू कर दिया। काम शुरू करने के बाद दस दिन तक मैंने एडमिशन्स किए, लाइन लंबी लंबी होती थी, सबके एडमिशन फॉर्म भरना, ये सब उनके फॉर्म को चेक करना, ये सब का काम था। किया दस दिन तक बिना छुट्टी, एक भी दिन छुट्टी नहीं थी। उस समय मेरा बर्थडे भी था। मैंने उस दिन भी बोला था कि मैं काम करूँगा, मुझे छुट्टी नहीं चाहिए, मुझे करना है काम। तो उस दिन भी पूरा दिन काम किया था मैंने, मुझे याद है। तो बाद में प्रिंसिपल ने ही बोला कि आप जो है अब हमारे यहाँ पढ़ाओ, डायरेक्टली बीसीए और एमसीए को। तुरंत मुझे वहाँ से काम मिल गया, तुरंत, मतलब एक मौका था। मतलब नहीं, पहले मैं वहाँ पे काम कर रहा था, फिर वो दस दिन का काम खत्म हो गया, उसके बाद मैं वहाँ वो जो मोतीलाल ओसवाल है वहाँ गया। फिर वापस से उनका कॉल आया, आ जाओ हमारे यहाँ पढ़ाने की जॉब है, क्योंकि दस दिन के बाद उन्होंने बोल दिया था जाओ घर पे, काम खत्म हो गया, अभी नहीं है कोई काम हमारे लिए, टेम्पररी था। तो फिर टेंशन था कि अब कहाँ करूँ। तब मैं मोतीलाल ओसवाल में गया था। बाद में कॉल आया दोपहर को जब मैं कॉलेज में आया, उन्होंने बोला आपको पढ़ाना है। उसके बाद से तो मैं गया ही नहीं उधर वापिस से, लंच में ही निकल आया था, वापिस से गया नहीं। बाद में मैं एक महीने के बाद सैलरी लेने के लिए गया था उनके पास डायरेक्ट। उन्होंने कॉल किए थे, कॉल भी नहीं उठाए थे, मुझे याद है वो टाइम। बाद में यहाँ पे पढ़ाने लगा, एमसीए वालों को पढ़ा रहा था जो मेरे से एक साल बड़े थे, क्योंकि मैंने एमएससी दो साल में पूरा किया था, एमसीए तीन साल का हुआ करता था पहले, और डायरेक्टली थर्ड ईयर को डेटा सेंटर टेक्नोलॉजी नाम का एक सब्जेक्ट था वो पढ़ाना था। डीसीटी, जितने भी डेटा सेंटर है, जैसे यूट्यूब का डेटा स्टोर जहाँ होता है, लाखों जीबी हो रहा है स्टोर, आप सोचो डेली कितना डेटा स्टोर हो रहा है। वो पुराना डिलीट थोड़ी होते जा रहा है, न- तो नया नया आ रहा है, बढ़ते जा रहा है, तो उसके लिए डेटा सेंटर वो कंसेप्ट है पूरी। तो वो मैंने पढ़ाया, फर्स्ट ईयर में पढ़ाया, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर, सारे क्लास के एक एक सब्जेक्ट मिले थे। शुरुआत की। आठ छः महीने के बाद बच्चों ने बोला आप क्लास शुरू कर दो सर, आपसे सीखना है। तो मैंने एक घंटे के लिए एक जगह ले ली, वहाँ शुरू कर दिया। और बाद में मुझे ऐसा लगा दो तीन महीने के बाद अब छोड़ देना चाहिए कॉलेज। बहुत सारे लोग नहीं बोल रहे थे, मैंने बोला अब छोड़ दूँगा, जो होगा देखा जाएगा। उस समय मुझे बारह हजार रुपये सैलरी मिल रही थी कॉलेज से, और मैंने छोड़ दिया रिस्क लेके, क्योंकि तब तक मेरा ईएमआई हो चुका था, मुझे उसी का टेंशन था, फिर छोड़ दिया मैंने। जब पूरा एक साल हुआ, छोड़ने के बाद शुरू तो किया क्लास, लेकिन चला नहीं पा रहा था दो तीन महीने तक। ऐसा भी टाइम देखा कि अकेले बैठता था, आता था लाइट चालू करता था, फिर जाते समय लाइट बंद करके चला जाता था। दोपहर को खाली टिफिन खाता था, इतना ही टाइम था मेरे पास। मतलब पूरा दिन खाली रहता था और मैं गेम खेलता था, कोई रहता ही नहीं था, किसको पढ़ाऊं। लेकिन कुछ दिन तो गेम खेला, लेकिन उसके बाद मुझे बोर होने लगा।
कि नहीं मैं तो जो मैं पबजी बहुत खेलता था उस टाइम पे। क्लास तो शुरू किया था, कुछ काम नहीं था। सीज़न कोई तो था जिसमें मैंने अ, लगभग 1400-1500 मैचेस एक सीज़न में खेला था। आप सोच के देखो कितना खेला होगा मैंने। और बहुत खेला था उस टाइम पे सीज़न 7, 8, 9, 10 के आसपास। अभी तो बहुत सारे आए थे। लेकिन बाद में फ़ील होने लगा कि अब मैं कुछ गलत कर रहा हूँ, रेंट देने के लिए भी पैसे नहीं है मेरे पास। अब छोटी-सी जगह थी जहाँ पे मैंने खुद ही पार्टीशन वगैरह करके घर से टीवी उठा के छोटा वाला लाया था क्योंकि नया लिया था तो छोटा था पुराना, उस पे पढ़ाता था मैं। लेकिन बाद में पता चला कि बहुत नुकसान कर दिया। कोई आ ही नहीं रहा है, 1 महीना हो गया, 2 महीना हो गया। फिर एक बच्चा आया, उसके मम्मी को बोला अच्छा नहीं पढ़ाऊँगा तो आप मत भेजना, अभी पैसे भी मत दो, मैं फ्री में पढ़ाऊँगा। उत्कर्ष करके पहला स्टूडेंट था, उसको शुरू किया, पढ़ाया। मतलब नया कॉलेज छोड़ने के बाद पहला वो था, उसके पहले तो कॉलेज के बच्चों को पढ़ा ही रहा था एक जगह पे जाके। लेकिन छुट्टियाँ लग गई थी, कोई आ ही नहीं रहा था, कोई जानता ही नहीं था। फिर एक से शुरू किया, धीरे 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 बढ़ते चले गए। फिर जब कॉलेज ख़त्म हुआ, रिजल्ट आया तो वो बच्चे टॉपर आए। प्रैक्टिकल में उन्हें 95 97 मार्क्स आए, तो वो लोग खुद आए बताने के लिए। और वो सेकेंड ईयर में जो चले गए थे वो लोग आए मेरे पास, थर्ड ईयर वाले तो पास आउट हो गए, उन्होंने दूसरों को बताया। फिर धीरे धीरे करके शुरू हुआ, लेकिन 2-3 महीने वाला समय बहुत बुरा था, वो समय भी मैंने देखा था। लेकिन आपको आखिरी तक हार नहीं माननी, कंटिन्यू काम करते रहना है, डेडिकेशन होना चाहिए, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, काम करते रहो। वो समय देखने के बाद जाके जब शुरू हुआ तो धीरे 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 बढ़ाते बढ़ाते मैं चला गया और बढ़ते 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 अब यहाँ तक पहुँचा है। इसके पहले भी बहुत सारा, फिर कोविड आ गया, कोविड में फिर बंद हो गया। फिर मैं अपने आप को ये समझता था कि मैं ऑफलाइन ही अच्छा पढ़ा सकता हूँ, तो ऑनलाइन मैं पढ़ाना ही नहीं चाहता था। मैं घर पे बैठा था, 6 महीने तक मैं घर पे था, मैंने क्लास लिया ही नहीं था। दूसरे क्लासेस वालों ने ऑनलाइन शुरू कर दिया था, कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लिया था, नहीं अभी पढ़ाना है बच्चों को। अब कौन कितना सीरियस था पता नहीं, लेकिन सबको पढ़ाना था। अब सब लोगों ने क्लास शुरू कर दी अपने हिसाब से। मुझे भी बच्चे बोलने लगे, लेकिन मैंने बोला नहीं, मैं अच्छा नहीं पढ़ा पाऊंगा, मैं ऑनलाइन नहीं पढ़ाऊंगा, ऑफलाइन ही पढ़ाऊंगा। 7-8 महीने के बाद कुछ बच्चे आए, उन्होंने बोला कि आप हमें कॉलेज में डेटा स्ट्रक्चर है, ऑनलाइन पढ़ा दो, हमें कुछ ऑनलाइन समझ में नहीं आ रहा है कॉलेज का, हम फेल हो जाएंगे। तब मैंने सोचा ट्राई करके देखता हूँ, शुरू किया, लेकिन जम नहीं रहा था, कुछ दिन बहुत अलग लग रहा था, फील ही नहीं आ रहा था पढ़ाने का। फिर बाद में धीरे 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 आदत पड़ती गई, फिर समझ में आया एक्सप्लेन करने के लिए पेन वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी, चलो खरीद लेते हैं। फिर ये सोच रहा था 2 महीने में अगर लॉकडाउन ख़त्म हो गया तो ये 6000 रुपये का पेन वाला टैबलेट ये वेस्ट हो जाएगा। उस समय बहुत कीमत लगती थी पैसे की, अभी भी है कीमत, लेकिन अ, अ, वो चीज़ मैंने सोची अपने दिमाग में। लेकिन मैंने बोला जो होगा 2 महीने में, सब बोलते थे अगले महीने ख़त्म होगा, अगले महीने ख़त्म होगा, ऐसे ही चलता रहा। फिर बाद में मैंने।
ले लिया और पढ़ाना शुरू किया। धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट करते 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 बहुत इम्प्रूवमेंट की। लगातार छः साल से इंस्टाग्राम पे हमारे पोस्ट भी आते थे, छः नहीं चार साल से आ रहे थे। यूट्यूब पे पिछले छः सात साल से वीडियोस एक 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 डाल रहा था। छः साल में तीन हज़ार सब्सक्राइबर हुए थे मेरे, छः साल में, और पिछले एक महीने में अभी तेईस हज़ार हुए हैं। तो ये तो अचानक ही हुआ जंप, कुछ भी हो सकता है। मैं कंटिन्यूअसली मेहनत कर रहा हूँ, इंस्टाग्राम पे पोस्ट डाल रहा हूँ कुछ ना कुछ, कभी कुछ नहीं हुआ। फिर एक ऐसा समय आया, एक वीडियो ऐसा चला कि दस दिन के अंदर एक लाख हो गए चार सौ अट्ठावन फॉलोअर से। अगले दस दिन में दो लाख हो गए, अगले दस दिन में तीन लाख हो गए। तो ये ऐसा चेंज आया। और जब लोगों को पता चला अरे यार यूट्यूब पे इतना अच्छा पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, तो धीरे-धीरे लोग बढ़ने लग गए। अभी बढ़ रहे हैं धीरे-धीरे। तो जब तक आप पहुंचोगे नहीं लोगों तक, तब तक पता नहीं चलेगा। और कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है, मैं पहले ही बता रहा हूँ। अपने भी लाइफ में जब भी आप काम करना शुरू करोगे, कोई भी काम, आपको आखिरी तक हार नहीं माननी है। कंट और आपको ये पता होना चाहिए मैं मुझे स्किल है उसमें, भले आज मुझे मिल नहीं रहा है लेकिन मुझे भरोसा है, तो आप ज़रूर करो। लेकिन आपको पता ही नहीं कि मेरे से होगा कि नहीं, मेरे में तो स्किल नहीं, फिर भी कर रहा हूँ, ये सोच के कि हो जाएगा, तब नहीं होगा। आपके अंदर स्किल है, आपको लग रहा है मुझे पेंटिंग का बहुत शौक है, मैं बहुत अच्छी पेंटिंग करता हूँ, तो उसी में रहो। मैं बहुत अच्छा खेलता हूँ, आप उसी में रहो। कोडिंग मैं बहुत अच्छा करता हूँ, तो उसी में रहो। ऐसे ही करना, आपको अपने आप धीरे-धीरे सारी चीज़ें पता चलने ही वाली हैं, तो उसका भी कोई ये नहीं है। अब उसके बाद मैं बता रहा हूँ, सी लैंग्वेज प्रोग्राम में लिखना है मुझे। इसमें हम लॉजिकली अच्छे होंगे सी लैंग्वेज में। फिर आगे सी प्लस प्लस है, जावा है, अलग-अलग लैंग्वेजेस हैं। जैसे जो लोग ऑनलाइन कर रहे हैं उन्हें मैं बता देता हूँ, हो सकता है कि पाँच मिनट आगे पीछे भी होगा, तो आप लोग उसका टेंशन मत लेना। क्लास तो मैं लूँगा, जब तक मैं ग्रुप पे डाल नहीं देता आज क्लास नहीं होगा, क्लास डेली होगा। आगे पीछे थोड़ा हो जाता है, मुझे कॉल आने शुरू हो जाते हैं। रास्ते में आ रहा था, कम से कम बारह तेरह बच्चों के कॉल आए, जो छः सौ सात सौ बच्चे इस समय हैं उनमें से। उनको ऐसा लगता है कि इतना लेट हो गया, लिंक क्यों नहीं आई, क्योंकि मैं भी आता हूँ, क्लास चालू होता है, सेटअप करना पड़ता है, तो उसमें भी टाइम जाता है, कभी-कभी किसी से बात करने लग जाता हूँ, तो आगे पीछे होता है। तो आप उसका बिल्कुल टेंशन मत लो। जैसे कोई मिलने आया है, कोई पेरेंट आया है, तो मैं उन्हें ये नहीं बोल सकता आप रुको अभी मेरा क्लास शुरू होने वाला, पहले मैं लूँगा। थोड़ा पाँच मिनट उनसे भी बात करना पड़ता है, तो हो सकता है उसकी वजह से आगे पीछे हो जाए। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, क्लास डेली होगी, एक घंटे तक आपके लिए रोज़ मैं आऊँगा सुबह, अपना ये टाइम फिक्स है, सवा आठ बजे डेली क्लास होगा। कंसिस्टेंसी आप रखो, रेगुलर करो, पूरा का पूरा आपसे हो जाएगा। और सात महीने में इतना अच्छा तैयार कर दूंगा कि आप खुद ही अपने सारे दोस्तों को बताओगे यहीं पे जाओ क्लास। मुझे बताने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ती किसी को कि तुम अपने सारे दोस्तों को बता देना मेरे पास ही आना, कभी ज़रूरत नहीं पड़ती, बच्चे खुद ही बोल देते हैं। ऑफलाइन में जितने पैसे आपके वेस्ट होते हैं, जितना ऑफलाइन में नहीं सीख रहे उतना तो मैं ऑनलाइन में दे दे रहा हूँ, वो भी उससे अच्छा फ्री में।
है ना ऐसे बच्चे जो यूट्यूब पे सी के लेक्चर देखते हैं, बोलते हैं वो चीज़। तो अब देखो आगे थोड़ा और कुछ बातें कर लेते हैं। इसके बाद मैं ये बता रहा था आपसे, है जगह, ठीक है, उधर भी है, वहां बैठ सकती हो, ठीक है चलो। तुम कौन से बैच को आई हो? अभी सवा नौ बजे था हमारा क्लास, ठीक है। आ, ये बता रहा हूँ, ये देखो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना तो सिखा देता हूँ आपको कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करना है। यहाँ पे आया मैं, यहाँ आने के बाद आपको कोड ब्लॉक सर्च करना है, डाउनलोड, बस यहाँ पे मैंने क्लिक किया। हाँ बोलो क्या हुआ? अभी कल आना तुम लोग डायरेक्ट, आज तो लेट हो गया, सवा आठ का ही क्लास था, बहुत लेट हो गए तुम लोग, अभी खत्म होने को आ गया। कल सवा आठ बजे आ जाना। आज का लेक्चर यूट्यूब पे CoDing SeeKho सर्च कर लेना, वहां मिल जाएगा। लाइव लेक्चर मैंने लिया आज का वहां पे, आज और कल दो डेमो लेक्चर होंगे, वहां से कर लेना और फिर बाद में कल आ जाओ, लेकिन सवा आठ बजे। कोड ब्लॉक्स डाउनलोड पे यहाँ मैंने क्लिक किया, यहाँ जैसे ही डाउनलोड्स पे जा रहा हूँ, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है डाउनलोड द बाइनरी रिलीज, इस पे आना है। Code blocks dot O R G पहली वेबसाइट है, डाउनलोड द बाइनरी रिलीज पे आना है। जैसे ही आओगे आप CoDing SeeKho एप्लीकेशन अगर आपके पास डाउनलोडेड है तो स्टडी मटेरियल में भी आपको ये सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लो। और मोबाइल में डाउनलोड करने के बाद आपको कैसे सेंड करना है अपने लैपटॉप में कर लेना। अब यहाँ पे विंडोज़ के लिए मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स है, कहीं भी कर लो चल जाएगा। अब जिसके पास मोबाइल एंड्रॉइड नहीं है, आईओएस है, उनको my institute नाम का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है ऐप स्टोर से। My institute पहला ही एप्लीकेशन मिलेगा रेड कलर का, CoDing SeeKho वगैरह कुछ दिखेगा नहीं, उसको कर लेना डाउनलोड। उसके बाद जब ओपन हो जाएगा ना, वहां पे आपको पूछा जाएगा ओआरजी कोड बताओ, तो आप ओआरजी कोड ये बता देना। अगर आप ये ओआरजी कोड बता दोगे तो CoDing SeeKho अपने आप आ जाएगा पूरा, फिर कोई टेंशन नहीं है। तो ये किसके लिए? ऐप स्टोर, जिसके पास एंड्रॉइड फोन नहीं है उनके लिए मैं बता रहा हूँ। जे ए बी ई एल हमारा ओ आर जी कोड है, ये आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद विंडोज पे जाओ, क्लिक करोगे, उसके बाद ये बोलेगा कौन सा वर्जन डाउनलोड करना, फोर्थ वाला डाउनलोड कर लेना। ये सब भी कर सकते हो डाउनलोड, लेकिन प्रॉब्लम क्या होगी जानते हो? अच्छा मुझे बताओ आप एक बात, मैं प्रोग्राम को अगर लिखना भी शुरू करूंगा तो नोटपैड में भी लिख सकता हूं, मुझे कोई इशू नहीं है नोटपैड में प्रोग्राम लिखने को, यहाँ पे लिख सकता हूं मैं, ये देखो, लेकिन मान लेते हैं सी लैंग्वेज है, लेकिन अपने को समझाना किसको है? ऑपरेटिंग सिस्टम को, उसकी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना है ना प्रोग्राम को। हमेशा ऑपरेटिंग सिस्टम को समझ में आए उस लैंग्वेज में कन्वर्ट करना पड़ता है, इसीलिए यहाँ पे एक ऑप्शन होना चाहिए कंपाइल। कंपाइल का मतलब ही होता है प्रोग्राम को कन्वर्ट किया जाए मशीन जिस लैंग्वेज को समझती है उस लैंग्वेज में, मतलब बाइनरी में। और ये कौन करता है? Compiler. Compiler converts the source code, you are writing the source code, compiler converts the source code into machine code ताकि मशीन समझ पाए।
अब इस सॉफ्टवेयर में कंपाइलर ही नहीं है, कहाँ पे कंपाइल बटन दिखाओ? जब कंपाइलर नहीं तो आपके प्रोग्राम को कन्वर्ट कौन करेगा? जब कोई कन्वर्ट कर ही नहीं पाएगा तो यूज क्यों कर रहे हो नोटपैड को? इसीलिए मैं प्रोग्राम नोटपैड में नहीं कर रहा हूँ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में नहीं कर रहा हूँ, ये सब जगह पे नहीं कर रहा हूँ। इसीलिए तो कोड ब्लॉक्स डाउनलोड कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें इनबिल्ट कंपाइलर आता है जो हमारे प्रोग्राम को कंपाइल करेगा, एक नई फाइल बना के देगा। दिखाता हूँ ना, अभी बना के तुरंत दिखा देता हूँ, आप खुद ही समझ जाओगे। तो डाउनलोड करने के लिए, हाँ ये फोर्थ वाला ही करना, विथ कंपाइलर वाला है क्या, M I N G W setup वाला ही करना। आप विदाउट कंपाइलर वाला करना चाहते हो अगर ऊपर से इन तीनों में से कोई एक, तो आपका नोटपैड ही अच्छा है ना, क्यों इसको डाउनलोड कर रहे हो इन तीनों को, नोटपैड ही कर लो डाउनलोड। इसीलिए करना तो चौथा वाला, इस पे क्लिक करना, डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। मैं अभी क्लिक करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे कहीं कुछ नहीं कर रहा, ऑटो डाउनलोड शुरू हो जाएगा। थोड़ा स्लो चल रहा है लेकिन ऑटोमेटिक वो डाउनलोड है क्या हो गया, शुरू हो गया। यहाँ पे दिखा देता हूँ, कुछ भी कहीं क्लिक करने की जरूरत नहीं, वो ऑटो डाउनलोड हो जाता है। बहुत सारे लोगों के दिमाग में आता है अरे यार ये कैसे हो रहा है, नहीं समझ में आया, डाउनलोड ही नहीं हो रहा है। आपको कहीं कुछ नहीं करना, वहां क्लिक किए चौथे लिंक पे, अपने आप ये ओपन होगा, लेकिन ऑटो डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। 145 एमबी का है। हाँ, जिसके पास, जैसे बहुत सारे लोग गांव से हैं, बहुत दूर से सीख रहे हैं हमारे पास, आ, उनके पास विंडोज 7 है, उनको ना 17.12 वाला वर्जन डाउनलोड करना है, पुराना वाला। बता देता हूँ कौन सा, कोड ब्लॉक्स कहाँ गया, 17.12, बहुत अच्छा वर्जन है, बहुत लाइट वेट है, 40-50 एमबी का है। सी की कोडिंग करनी है क्या, 17.12 ये वाला, यहाँ पे सर्च करो, यहाँ पे क्लिक करो, वो हो जाएगा, उसका कोई टेंशन नहीं है, अपने आप वहां पे 17.12 नहीं भी हो रहा है, आप एक काम करो, डायरेक्टली मेरे CoDing SeeKho ऐप पे जाओ, वहां पे स्टडी मटेरियल में मिल जाएगा, कोई इशू नहीं उसका भी। और जितने भी ऑनलाइन वालों के डाउट्स होंगे, आप लोगों को बहुत 6 या 7 लोगों की हमारी टीम मैंने बनाई हुई है, आपके डाउट्स यहाँ से कहीं से कर लेना डाउनलोड, आपके डाउट्स वो लोग सॉल्व करेंगे। आज मैं आपको ग्रुप पे बता दूंगा सारी डिटेल्स, पहले दिन आपको शायद डाउट इतने नहीं होंगे, और उनसे कैसे डाउट पूछना है, कॉल करके, वीडियो कॉल पे या फिर जो भी है, आपके सारे डाउट्स वो सॉल्व करेंगे। प्रोग्राम करते समय कोई एरर आ रही है, आपको पूरी मदद की जाएगी हमारे तरफ से। एक टाइम दिया जाएगा आपको, सुबह 9 से लेके जब क्लास खत्म हो जाएगा, 9 से लेके 12 साढ़े बारह बजे तक आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो। उसके बीच में कभी भी पूछो, आपको तुरंत डाउट बताया जाएगा। दूसरी चीज, आप प्रैक्टिस कर रहे हो उस समय प्रॉब्लम आ रही तो आप मैसेज भेज दो, मैसेज का रिप्लाई जब सामने वाले को, हमारी टीम को जब भी टाइम मिलेगा वो आपको रिप्लाई करके जरूर बताएंगे, लेकिन 12 बजे तक एक्टिव रहेंगे। तो इस तरीके का काम भी मैं कर रहा हूं ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ना आए, वो कभी भी कुछ भी करे, कुछ भी पूछ सकता है, उसके डाउट्स में प्रॉब्लम नहीं होगी। कंटिन्यूअस डाउट्स मुझे क्लियर करना है अभी सबका, तो वो ऐसा समझो 24 घंटे ही रहेगा। मेन तो लाइव जो रहेंगे वो 12 बजे तक रहेंगे, उसके बाद जो जब खाली होगा तब आपको रिप्लाई कर देगा। तो वो अभी मैं करता हूँ बराबर किस तरीके से मैनेज करना है, तो वही अभी चल रहा है बात, मैं आपको बता दूंगा। टीम्स पे ज्वाइन होना है, कहाँ पे आपको डाउट्स पूछने हैं, वहां आके आप पूछ सकते हो, वो सब मैं बता दूंगा आपको, ठीक है।
अभी चलते हैं और आगे। तो डाउनलोड जब हो जाएगा तो आपको क्या करना है, जब सॉफ्टवेयर आपका डाउनलोड हो जाए, दिखा देता हूं मैं सॉफ्टवेयर, अभी हुआ नहीं है, इस पर डबल क्लिक करो, उसके बाद नेक्स्ट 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 फिनिश हो गया, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा और कुछ नहीं करना। आपने शायद आज तक कोई ना कोई सॉफ्टवेयर तो इंस्टॉल किया होगा, गेम इंस्टॉल किया होगा या टेलीग्राम या व्हाट्सएप, कुछ ना कुछ किया होगा, कुछ अलग करने की जरूरत नहीं। अभी मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो मुझे पहले अनइंस्टॉल करना पड़ेगा मेरा वाला कोड ब्लॉक्स, फिर मैं आपको दिखा पाऊंगा कैसे करना, उसमें टाइम जाएगा, इसीलिए मैं वो नहीं बता रहा हूँ, छोड़ दो, आप समझ जाओगे खुद ही। ये देखो, जब इंस्टॉल कर लोगे ऐसा दिखाई देगा आपका आइकॉन। इस पे यहां आना, यहां आने के बाद कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर ओपन करके दिखाता हूं कैसा दिखता है। अच्छा दिखता है कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर, ये देखो इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। अब प्रोग्राम लिखना आपको समझ में नहीं आ रहा, अरे कहाँ लिखूं प्रोग्राम, यहाँ पे ऑप्शन है ना फाइल, न्यू फाइल, और यहाँ पे एक ऑप्शन है ना एम्प्टी फाइल, बस इसको सेलेक्ट करो। एकदम सिंपल सी प्रोसेस है, कोई भी बच्चा समझ सकता है। न्यू एम्प्टी फाइल और स्टार्ट कर दिया यहाँ पे। तो जो प्रोग्राम मुझे लिखना है मैं वहां लिखने वाला हूँ। और जितने भी ऑफलाइन हैं आप सबको एप्लीकेशन का भी एक्सेस मिलेगा, एप्लीकेशन का एक्सेस मिलेगा। आप रिकॉर्डेड लेक्चर आज का भी बाद में देख सकते हो, दस व्यू मिलेंगे टोटल, उसके बाद वो लॉक हो जाएगा। दूसरी चीज, सेम मोबाइल में ही लॉगिन करना, मोबाइल बदलोगे तो ब्लॉक हो जाओगे आप। ऑलरेडी बहुत सारे स्क्रीनशॉट आ रहे हैं, हमारा ये ब्लॉक हो रहा है सर, नहीं कर पा रहे हैं। आप मोबाइल बदलो ही मत। एक बोल रहा है मैंने गलती से फ्रेंड वाले में किया था, अभी मैं अपने वाले में नहीं कर पा रहा हूँ, तो वो उनकी डिटेल अभी वो हमारी बैकएंड की टीम है, फिर वो जो जो स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं उनको फिर अनब्लॉक करना पड़ रहा है हमें। इसीलिए आप अपने ही फोन में लॉगिन करो, ऑटो डिटेक्ट करेगा ओटीपी, या तो अगर दूसरे के इसमें करना है तो उसको सिम कार्ड भी दे देना, फिर तब जाके वो कर पाएगा। जैसे फोन पे वगैरह एप्लीकेशन आप यूज करते हो, पेटीएम, वैसा ही है। तो अपने ही मोबाइल में ऑटो डिटेक्ट होगा, लॉगिन होगा और दस व्यू आपको मिलेंगे टोटल। एक बार देख लिया, समझ गए, फिर वो एक घंटे का वीडियो आप डेढ़ साल तक का सब्सक्रिप्शन रहेगा, कभी भी देखो। वेब पे भी देख सकते हो, वेबसाइट का, वेबसाइट ही मेरी कल क्रैश हुई, web dot CoDing SeeKho dot in, पता नहीं अभी चल रही कि नहीं, चेक कर लेता हूँ। Web dot CoDing SeeKho dot in चल ही नहीं रही थी, कल से बंद पड़ी है शायद। मैं भी आज करवा लेता हूँ इसका, दूसरा कोई सर्वर खरीदेंगे आज, नहीं चल पा रही है वो, तो आज मैं वो करवा लेता हूँ ये काम भी। तो वेब कभी एक दो दिन में चालू हो जाएगा, तब तक मोबाइल से आप करते रहो और मोबाइल पे आराम से आप डाउनलोड करके देख सकते हो। और स्क्रीनशॉट लोगे तो भी नहीं होगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करोगे तो भी नहीं होगा, ब्लॉक हो जाओगे। मैं दिखा देता हूँ कितने लोग इस समय ब्लॉक हैं, देख लो अगर आपको नहीं ये हो रहा है तो।
जो ब्लॉक्ड यूजर है मेरे पास कितने हैं, देखो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ और यहाँ पे है रजिस्टर्ड यूजर्स, और ये जो रजिस्टर्ड यूजर है इसमें यहाँ पे मुझे फिल्टर करता हूँ ब्लॉक्ड यूजर। तीन लोग अभी ब्लॉक हुए हैं, रीजन है इम्यूलेटर टोकन टेम्परिंग, शायद इम्यूलेटर यूज करने की कोशिश कर रहे थे ये डेस्कटॉप से, तो इसमें से ये ब्लॉक है, ये ब्लॉक है, ये ब्लॉक है। बहुत सारे लोगों को अनब्लॉक किया है कि हम गलती से सर ब्लॉक हो गए, हमें अनब्लॉक करो। तो ये रीज़न हो सकता है स्क्रीनशॉट लेने की वजह से, वीडियो रिकॉर्ड करने की वजह से, स्क्रीन रिकॉर्डिंग, और स्क्रीन पे आपका नाम भी ऐसे चलता हुआ आएगा। तो अगर आप बाहर दूसरे कैमरे से भी रिकॉर्ड करोगे तो भी वो उस पर आपका नाम और मोबाइल नंबर हमेशा दिखता रहेगा। तो ये बहुत स्ट्रिक्ट है उसके फीचर्स, इसके लिए ध्यान रखना। जब आपका मन करे मुझे देखना है, हेडफोन लगाओ, अपना देख लो, बात खत्म, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो वो डेढ़ साल का सब्सक्रिप्शन ऑफलाइन वालों को भी मिलेगा, सर को बता देना, वो सर आपको वो ऐड करवा लेंगे। अभी सब बच्चे ऐड हो रहे हैं, थोड़ा टाइम लगेगा उसमें, हो जाएगा एक दो दिन में सबका। मैं प्रोग्राम जब शुरू करूंगा, अब देखो यहाँ पे मुझे प्रोग्राम लिखना है, यहाँ पे एक ऑप्शन है सेव एज। अब आप बोलोगे मुझे नहीं दिखा सेव एज, रुको दिखाता हूँ। यहाँ पे ऑप्शन है फाइल, सेव फाइल एज, दिखा क्या? हाँ, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप पे ही रखूंगा अभी मैं, इसका कुछ नाम रख देता हूं मैं, Zero to Hero Batch या तो zero to hero dot C. आप बोलोगे डॉट सी क्यों? क्योंकि सी का प्रोग्राम कर रहे हो तो एक्सटेंशन सी देना पड़ेगा, नहीं दोगे तो गलत है। सी प्लस प्लस का प्रोग्राम करोगे तो डॉट सी पी पी देना पड़ेगा एक्सटेंशन, पाइथन का करोगे तो डॉट पी वाई देना पड़ेगा, जावा का करोगे तो dot Java, H T M L का है एच टी एम एल एक्सटेंशन है, जावास्क्रिप्ट का जे एस एक्सटेंशन होता है डॉट जे एस। आप वेब पेजेस बनाते हो तो जावास्क्रिप्ट में H T M L C S S की मदद से डिजाइन बना सकते हो। लॉजिक वाला पार्ट बैकएंड से ये सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस काम आती है। जैसे मैंने बोला वेट को कन्वर्ट करना है, कन्वर्ट बटन पे दबाया और कन्वर्ट हो गया पाउंड में, पता चला कैसे हुआ? वो बैक साइड में कोई कोडिंग लिखी थी, वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की मदद से की जाती है। डिजाइन तो आप H T M L C S S की मदद से भी कर सकते हो। इसीलिए प्रोग्रामिंग सीखना आपको लॉजिकली अच्छा बनना है। बस ये स्क्रीन आ गई है, प्रोग्राम शुरू करना। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको ना प्रोग्राम लिखते समय मेन इस वर्ड को लिखना पड़ेगा। जैसे ही मैंने मेन वर्ड लिखा, करली ब्रैकेट स्टार्ट, और यहाँ पे इस तरीके से लिखना, जो भी कोड लिखना वो इसके अंदर लिखना, मेन, उसके बाद दो ब्रैकेट्स, करली ब्रैकेट, मेन के ये खुद के करली ब्रैकेट है, मेन को क्लोज किया। जैसे मैं लिख देता हूं अमित, अमित को स्टार्ट करना है तो दो ब्रैकेट्स लगाया, अमित का करली ब्रैकेट स्टार्ट, अमित का करली ब्रैकेट क्लोज। ये अमित का पर्सनल करली ब्रैकेट है, लेकिन अमित नाम का फंक्शन बनाना नहीं है। इंटरनल जो कोडिंग की गई उसमें बताया गया सिर्फ आपको मेन फंक्शन बनाना, बस लिख दिया।
और कुछ नहीं लिख रहा हूं। करूं कंपाइल, देखते हैं क्या कोई नई फाइल बनती है क्या। रुको पहले थोड़ा छोटा कर देता हूं ताकि आपको दिखाई भी दे मैं क्या कर रहा हूं। तो वीएस कोड भी यूज कर सकता हूं मैं, जैसे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं उस, लेकिन सेम है, दोनों करा के दिखा दूंगा, आप टेंशन मत लो। कोडिंग तो एक ही करनी ना। अच्छा मुझे एक बात बताओ, आप मुझसे व्हाट्सएप पे चैटिंग करो या टेलीग्राम पे करो, क्या फर्क पड़ेगा बताओ? या इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो, कुछ फर्क नहीं पड़ता। अपने को लगता है खाली, कोई फर्क नहीं। प्रोग्राम ही तो लिखना है आपको, मतलब बोलना ही तो है। प्रोग्राम मतलब बोलना, आप किसी भी सॉफ्टवेयर का यूज करके बोल दो, क्या फर्क पड़ता है? तो कोई फर्क नहीं पड़ता। बहुत लाइट वेट है ये कोड ब्लॉक्स। मैं वीएस कोड भी दिखा दूंगा कैसे उसको चलाते हैं, जैसे कुछ बच्चों का कॉलेज वगैरह में वीएस कोड या फिर कहीं यूज करते हैं तो उन्हें होता है, ठीक है बता दूंगा। अब मेन लिखा, कम देखूं फाइल कहाँ बनी, ये क्या बन गई, दिख रही क्या? Zero to hero file. इसको नोटपैड में ओपन करूं, डबल क्लिक किया, हो गई ओपन। हाँ इसके अंदर लेकिन कुछ लिखा नहीं, रुको ये वाली फाइल है, सेव नहीं किया क्या? हाँ सेव, कंट्रोल एस दबा के, हाँ अब सेव हो गई। अब ओपन करूं, हाँ सही है, यही फाइल है ना। तो नोटपैड में ओपन करो कहीं भी, लेकिन हम इसमें क्यों कर रहे हैं पता है? कंपाइल करने के लिए, एक नई फाइल बनाने के लिए। यहाँ पे है क्या कंपाइल का ऑप्शन? है ना, बिल्ड मतलब ही कंपाइल, बिल्ड मतलब ही कंपाइल। दबाऊ क्या, देखते हैं कोई नई फाइल क्रिएट होती है क्या। दबा दिया, अरे हाँ हो गई। यही तो कंपाइलर ने बनाई आपके लिए। यही आपको समझना है कि नई फाइल बन रही है, प्रोग्राम सही है, नहीं बनी एरर आ गई, प्रोग्राम गलत है। जैसे मान लेते हैं मैंने मिस्टेक कर दिया, मेन की जगह मीन लिख दिया गलती से। ये दोनों फाइल क्या है एक्सप्लेन करूंगा एकदम आराम से, कोई टेंशन मत लेना। अभी मीन लिख दिया, फिर से करता हूं बिल्ड, देखते होता है क्या, नहीं हो रहा है, इस समय एरर आ रही है, मीन गलत लिख दिया। यहाँ पे एक दूसरी फाइल कहाँ बनी, ऑब्जेक्ट फाइल छोड़ने के बाद दूसरी तो बनी ही नहीं। आपने मान लेते हैं और कोई गलती कर दी, फिर से बिल्ड करूं, बिल्ड, एरर आ रही है, देख लो यहाँ पे एरर क्या आ रही, पढ़ना चाहते हो? पढ़ लेते हैं एरर को। इसको थोड़ा सा मैंने नीचे दबा के रखा, उठा लूं क्या ऊपर? हाँ लाया। F Y H S undeclared, ये क्या है हमें नहीं पता, सही बात है। ये तो गलत वर्ड लिखोगे तो बताएगा ही, वो कन्वर्ट कर ही नहीं पाएगा कंपाइलर। जब कन्वर्ट कर नहीं पाएगा तो सामने वाले को मिलेगा नहीं। जब आप सही लिखोगे तब तो कन्वर्ट करेगा। अच्छा, आपको एक लैंग्वेज से कोई दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके आपको देता है, बीच में खड़ा है वो। आपको हिंदी लैंग्वेज आती है और सामने वाला फ्रेंच में बात कर रहा है, वो सुनता है, उसको कन्वर्ट करके देता है, जो बीच में ट्रांसलेटर है। सामने वाला फ्रेंच ही गलत बोल रहा है तो ये आपको दे पाएगा क्या कन्वर्ट करके? तो गलती किसकी है? जो बोल रहा है। ट्रांसलेटर की गलती नहीं, इस समय यहाँ पे कंपाइलर की कोई गलती नहीं, वो तो बता रहा है हमें बेचारा कि आप ये गलती कर रहे हो, उसकी क्या गलती है।
वो तो बता रहा है, उल्टा अच्छा है कि हमारी मदद कर रहा है वो। तो इस समय रोल जो प्रोग्राम लिख रहा है उसका है, वो गलत कर रहा है। तो प्रोग्राम सही लिखोगे तो एरर आएगी नहीं। इस तरीके से प्रोग्राम लिखना होता है, मेन लिखना होता है। ये वर्ड कॉमन है, आपको हर प्रोग्राम में लिखना है इस तरीके से। जैसे एक प्रिंटफ लिख दूं क्या, वैसे कल बताने वाला हूं, ज्यादा ज्यादा नहीं, एकदम आराम से जाना है, हमें घाई नहीं करनी है। स्टार्टिंग के लेक्चर्स इंपॉर्टेंट है, पहले दस। ये एकदम आराम से धीरे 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 करके आप समझ गए ना, फिर कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। पहले दस नहीं समझे तो आगे के डेढ़ सौ लेक्चर कुछ काम के नहीं है, ऐसा है इसमें। तो प्रिंटफ नाम का एक फंक्शन होता है, किसी भी वर्ड के आगे अगर दो ब्रैकेट आगे उसे फंक्शन बोला जाता है। मेन भी एक फंक्शन है, मैं बताऊंगा आगे, बस लिख देता हूं यहाँ पे हेलो फ्रेंड्स लिख दूं, हेलो फ्रेंड्स, और यहाँ लगा देता हूँ सेमी कोलन। आप बोलोगे सेमी कोलन क्यों? क्योंकि रूल है सी लैंग्वेज का कि हर प्रोग्राम लाइन को जब आप एंड करते हो तो सेमी कोलन लगाना पड़ता है। आप बोलोगे मेन को क्यों नहीं लगाया फिर आपने? मेन को इसलिए नहीं लगाया क्योंकि मेन को मैंने स्टार्ट किया है क्या, और मेन को यहाँ क्लोज किया। सेमी कोलन लगा देता तो मेन यहीं खत्म हो गया होता, कंपाइलर अंदर आता ही नहीं। कंपाइलर को सिखाया गया है जाओ मेन के अंदर की लाइन चलाओ, यहीं पे खत्म कर दोगे तो आएगा क्या चलाने के लिए? नहीं, इसलिए मत लगाओ। मेन के अंदर जब आप किसी फंक्शन को स्टार्ट कर रहे हो करली ब्रैकेट से तो सेमी कोलन नहीं आता, बाकी हर लाइन में आएगा, ये बात तो सही है। अच्छा एक बार यहां से बिल्ड करूं क्या? बिल्ड एंड रन दो ऑप्शन है। जैसे आपको किसी को सॉफ्टवेयर बना के देना है, डबल क्लिक, इस पे क्लिक करो, दिख रहा है क्या हेलो फ्रेंड्स आ गया। अगर आपसे कोई सामने वाला ये बोलता मुझे एक ऐसा सॉफ्टवेयर बना के दो जिसमें हेलो फ्रेंड्स दिखना चाहिए, बना लिए हो आप, खत्म, इतना ही है और कुछ नहीं करना है। आपने सॉफ्टवेयर बनाना भी सीख लिया। आप बोलोगे कैसे, क्या ये सॉफ्टवेयर बन चुका है? हाँ, ये देखो, ये ये सॉफ्टवेयर है, कॉपी करो पेन ड्राइव में, अपने दोस्त को दे दो। जब वो डबल क्लिक करेगा तो उसमें हेलो फ्रेंड्स दिखेगा। दिखा लेकिन चली गई स्क्रीन है, देखो आई थी चली गई। हेलो फ्रेंड्स लिखा था उसमें, रुकी नहीं क्योंकि प्रोग्राम खत्म हो गया। प्रोग्राम चला, हेलो फ्रेंड्स आया, बंद हो गया। लेकिन ये इतना फास्ट बंद हो रहा है आप देख नहीं पा रहे हो, आप चाहते हो रुका रहे, रुक जाओ। तो एक फंक्शन और होता है, उसका नाम है गेट सी एच। इसको मैं कल एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से, अभी खाली लिख देता हूँ खाली आपको दिखाने के लिए। अभी रन करूँ एक बार, कल और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा आराम से, कोई टेंशन मत लो। हेलो फ्रेंड्स, हाँ आया, सही है। अब रुकी हुई है स्क्रीन, देख लो, गेट सी एच की वजह से। गेट सी एच का कमाल है ये। एक बटन दबाया, खत्म हो गया। सात सेकंड तक ये एप्लीकेशन चला है टोटल। एक बटन जब तक नहीं दबाया था तब तक सात सेकंड में रुका था। अब देख लेते हैं क्या वहां से भी होता है, क्या दिखता है क्या। दबाऊं, डबल क्लिक करूं, अरे हाँ हेलो फ्रेंड्स मुझे दिख रहा है। एक बटन दबा दूं कोई, दबा दिया, चली गई स्क्रीन। अब दबाने पे बटन जा रही, गेट सी एच मतलब गेट कैरेक्टर। जब तक कैरेक्टर ना मिले तब तक स्क्रीन रुकी रहे, ऐसा है। वो कल पढ़ाऊंगा और अच्छे से। तो ये सॉफ्टवेयर बन चुका है, पेन ड्राइव में कॉपी करो, किसी भी फोल्डर में किसको भी अपने दोस्त को दे दो, बस जब वो रन करेगा हेलो फ्रेंड दिखेगा। सोचो आपने एक एप्लीकेशन बनाना सीख लिया सी लैंग्वेज में, बड़ी बात थोड़ी है, कुछ नहीं किया आपने, बस मेन लिखा। आपको कोई बोलता है हेलो अमित वाला प्रोग्राम बना के दो ना मुझे, मेरा नाम अमित है, तो आपने हेलो अमित लिख दिया, बिल्ड कर दिया, मतलब नई फाइल बन गई होगी। अरे बिल्ड करने पे नया, अ, वो फाइल बनी होगी, उसको ही रन करता हूँ, देखते हैं क्या होता है। ये लो हो गया, हेलो अमित आ रहा है, बस खत्म, यही समझना है। तो ये डाउट्स, ये चीजें थी जो मैंने बताई, इसी को मैं अपने अगले लेक्चर में कंटिन्यू करने वाला हूँ। अभी किसी का कोई डाउट है तो पूछ लो, जैसे कि हेडर फाइल वगैरह लिखना है, मैं जिस तरीके से पढ़ा रहा हूँ उसी तरीके से ध्यान दो। जैसे कुछ लोगों ने बोला ऊपर हेडर फाइल, अभी देखो कुछ बच्चे नए हैं जिन्हें कोडिंग के बारे में कुछ पता नहीं, मैं पहले ही लाइन से कंफ्यूजन करना शुरू कर दूं तो फिर फायदा क्या है मेरा पढ़ाने में और दूसरों के पढ़ाने में। आप याद रखोगे कि हाँ किसी ने पढ़ाया था हमको, भूलोगे नहीं कभी। तो इसके लिए जैसे पढ़ा रहा हूँ वैसे ही ध्यान दो। हेडर फाइल वगैरह जो चीजें होती, जैसे तुम बोल रहे हो पंकज, मैं इसको बाद में बता दूंगा, उसका टेंशन मत लेना, तो उसका कोई टेंशन नहीं। हाँ ठीक है, उसके बाद जैसे किसी के कोई डाउट्स हैं, जैसे ऑनलाइन वालों को कुछ पूछना है पूछ लो, आज इतना ही होने वाला है। जैसे यहाँ पे मैं ये ऑन करता हूँ थोड़ी देर, जल्दी जल्दी पूछ सकते हो। विवेक पूछ सकते हो अभी? नहीं। विशाल कोई डाउट आप पूछ सकते हो। रंजीत कुमार आपको कुछ पूछना है पूछ सकते हो। विनोद, आप मैसेज में भी जैसे कुछ लोगों ने किया हुआ है, जैसे आप लॉगिन करोगे वैसी चीजें दिखाई देगी।
Hello sir.
हाँ बोलो।
जी कह रहे हैं सर कि कोड ब्लॉक विंडो सेवन में कैसे चलेगा सर?
चलेगा ना, मैंने 17.12 वाला वर्जन डाउनलोड करने को बोला है, कोड ब्लॉक्स विंडोज 7 में भी चलेगा। आप 17.12 वाला वर्जन डाउनलोड कर लो, हो जाएगा, चल जाएगा, उसका कोई टेंशन मत लो।
हाँ सर, ओके ओके।
और जैसे भागलपुर कुछ पूछना है पूछ लो। राजू पूछ सकते हो कुछ। समझ में आ गया होगा वैसे पूछने जैसा। और ये दूसरे सवाल मत करना, जो आज पढ़ा है उससे रिलेटेड ही करना। और कुछ पूछना है तो हमारी टीम से आप पूछ सकते हो, जब आपको लगे कोड ब्लॉक्स या फिर कोई मुझे प्रोग्रामिंग रिलेटेड सवाल करना है तो करो, नहीं तो सवाल आपके पास बहुत होते हैं, मुझे पता है। तो सिर्फ जितना आपके काम का होगा वो सवाल पूछो आप। शीतल क्या पूछना है पूछ लो। राजू हेलो पूछ सकते हो। उत्कर्ष चलो ठीक है, बाकी हम देखते हैं अगले लेक्चर में कल यही टाइम पे सुबह सवा आठ बजे क्लास होगा। बाय। जिसका एडमिशन हो गया एक बार बात कर लेना वहां पे, बहुत सारे बच्चों को रिटर्न भेजा मैंने अभी।